नमस्कार विडाट 24 नियोज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रियंका खाना समयत किसी तरह की मदल लेने से भी इंकार कर दिया मुपाल वा रायसेन पुलिस के साथ ही प्रिसासन के लोग भी रविवार को मौके पर मौजूद रहे तमाम प्रिसासनी कामला किसान परिवार को नीचे उतरने के लिए बिंती करता रहा लेकिन उन्होंने किसी की नहीं सुनी तंकी के नीचे SDRF की टीम और फायर बिगेड ने तंबू लगा दिये हैं मौके पर एक एम्बूलेस भी खड़ी कर दी गई है जानकारी के मुताबिक और बिदुल्ला गंज रायसेन निवासी रितेस गोस्वामी उम्रचालिस वर्स पतनी सीमा और तीन बच्चों के साथ सनिवार दोपार तीन बजे कस्तूरबा नगर में पानी की टंकी पर चड़ गए रितेस का कहना है कि भोजपूर में उसकी करीब दो एकड़ जमीन पर धनेजर सिंग चोहान ने कबजा कर रखा है और बार बार गुहार लगाने के बाद भी कारिवाई नहीं की जा रही है रितेस का कहना है कि जब तक मुख मंत्री यहां आकर आस्वासन नहीं देंगे तब तक वो नीचे नहीं उत्रेंगे आपको बता दें कि एक जारा दिसंबर को रितेस अपने परिवार के साथ इसी पानी की टंकी पर चड़ा था वह 24 गंटे के बाद उत्रा था बाद में गोबिनपूरा पुलिस ने रितेस और उसकी पतनी के खिलाब बच्चों की जान जोखी में डालने का केस दर्ज किया था इस मामले में एडिशनल डी सीपी राजस सिंभधवरिया का कहना है कि रितेस का जमीन को लेकर पैत्रिक विवाद चल रहा है वह असम्मैधानिक रू पुलिस ने नगर निगम SDRF को भी घटना की जानकारी दी थी रविवार को दोनों विवाद के कर्मशारी मौजूद रहे परिवार उपर से नीचे ना कूदे इसके लिए जाल बिचाने की योजना बनाई गई लेकिन नगर निगम और SDRF के पास जाल ही नहीं था बाद मे किसी की विवाद सुनने को तयार नहीं है तमाम बड़ी कबरों के लिए देखते रहें विराट 24 ने उस धन्यवाद पता याद रखें स्काई रेस्टोरेंट विश्वे विद्याले रोड लोटस टावर खुटे ही रीवा